नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने channel Hp Amit Education में। आज हम हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट से जो लेक्चर्स की पोस्ट हैं उनके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। 2022 में काफ़ी टाइम से जो स्टूडेंट्स हैं वो न्यू एडवर्टीज़मेंट का वेट कर रहे थे, बट अभी तक 2023 लगने पर भी जो न्यू एडवर्टीज़मेंट नहीं आई है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, साथ ही साथ जो R N P rules हैं उनके ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम पोस्टों की बात करें तो लेक्चर कैडर की पोस्टें Himachal Pradesh public service commission से कंडक्ट होती हैं। क्लास सी में ये पोस्टें आती हैं। मोस्टली क्लास वन और क्लास टू की पोस्टें Himachal Pradesh public service commission जो है वो कंडक्ट करवाता है, बट हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट की पोस्टें भी जो हैं वो पब्लिक सर्विस कमीशन ही कंडक्ट करवाता है। लेक्चर कैडर की पोस्टें जो है ये क्लास सी में आती हैं। पहले इन्हें हम लेक्चर स्कूल न्यू के नाम से जानते थे, बट अभी ये नाम हटा दिया है। अभी हम लेक्चर्स और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर ही जो है इन्हें बोलते हैं। कल भी मैंने आपको एक अपडेट दी थी, मैंने कहा था कि अभी information Himachal Pradesh public service commission से आ रही है कि कुछ दिनों में जो है वहाँ से न्यू हलचल हो सकती है, कि मे बी हो सकता है कि नेक्स्ट मंथ आपको जो न्यू एडवर्टीजमेंट है वो पब्लिक सर्विस कमीशन से देखने को मिले, क्योंकि काफ़ी टाइम से जो है हम इन एडवर्टीजमेंट का वेट कर रहे हैं। जो कॉलेज कैडर है उनकी एडवर्टीजमेंट तो निकल चुकी है, लगभग उनके एग्ज़ाम भी कंडक्ट हो चुके हैं और बीच में हो भी रहे हैं, बट जो लेक्चर कैडर था उसका कुछ डिपार्टमेंटल वाइज कुछ इशू था, पोस्टें क्लियर नहीं थी, तो उसके कारण जो है ये कुछ पहले जो है ये क्लियर नहीं हो पाया था। बट अभी पॉसिबिलिटी है कि आपको जो लेक्चर कैडर है उसकी एडवर्टीज़मेंट देखने को मिले। उसके साथ साथ और भी जो पोस्टें हैं क्लास सी, क्लास वन या क्लास टू की, उनकी एडवर्टीज़मेंट भी आपको पब्लिक सर्विस कमीशन से कुछ दिनों में देखने को मिल सकती है। अभी हम थोड़ा सा जो R N P rules हैं लेक्चर कैडर के उनको यहाँ पर डिस्कस करते हैं। डिटेल वीडियो आपको कुछ दिनों में देखने को मिल जाएगी हमारे चैनल के ऊपर। जो लेक्चर कैडर की पोस्टें हैं इनसे संबंधित जो रूल्स हैं रिक्रूटमेंट और प्रमोशन के, वो 2010 में बने थे। ये क्लास सी में पोस्टें आती हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है। इसमें जो बैच वाइज है वो नहीं होता, इसमें 50% प्रमोशन होती है, बाय प्रमोशन पोस्टें फिल होती हैं और 50% जो है वो direct recruitment Himachal Pradesh public service commission के थ्रू जो है वो होती हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो 18 टू 45 ईयर इनकी जो है एज लिमिट होती है। साथ ही साथ जो कैटेगरी में है उनको कुछ परसेंट जो यहाँ पर रिलैक्सेशन भी होती है। एकेडमिक क्वालिफिकेशन में मास्टर डिग्री यहाँ पर कंपलसरी मानी जाती है। 50% जो है इसमें ओपन के लिए यहाँ पर जो है वो लिए जाते हैं। साथ ही साथ जो कैटेगरी में है उनको 5% जो यहाँ पर रिलैक्सेशन होती है। इसके साथ साथ बीएड जो है अभी पीजीटी के लिए जो है कंपलसरी की गई है। अभी तक जो टैट है वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है, मीन्स कि अभी तक विदाउट टैट भी जो है आप पीजीटी में अप्लाई कर सकते हैं अगर आपकी बीएड इसमें है। वैसे मैंने आपको कहा कि 50% जो है इसमें जो रिक्रूटमेंट बाई प्रमोशन के थ्रू होती है और 50% जो है वो direct recruitment Himachal Pradesh public service commission के थ्रू होती है। तो ये मोटे तौर पर जो लेक्चर कैडर है उनके R N P rules हैं। बाकी डिटेल वीडियो आपको बहुत जल्दी जो है हमारे चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगी। I hope आपको आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक करें और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।